पूरी दुनिया में एक मात्र नेपाल ही एक ऐसा देश है जो आज तक किसी भी देश का गुलाम नहीं बना है। यही वजह ही कि यहां किसी भी तरह का स्वतंतरता दिवस नहीं मनाया जाता है। अगर आपको लगता है कि नेपाल परवता रोहन के लिए प्रसिद्ध एक दूसरा नाम दिया गया है। इसके अलावा नेपाल में युनेसको द्वारा चार मान्यता प्राप्त विश्व धरोहर स्थल है जो इसे सबसे ज्यादा विरासत स्थल वाला देश बनाते हैं। दोस्तों नेपाल देश 14,3,350 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। और शेत्रफल के मामले में यह दुनिया का 93 वा सबसे बड़ा देश है। दोस्तों नेपाल दुनिया के कुछ चुनिंदा देशों में शामिल है जो कि आज तक किसी का गुलाम नहीं बना। जी हां 1814 से लेकर 1816 तक इस देश के राजाओं की लड़ाई अंग्रेजों से हुई लेकिन नेपाल गुलाम नहीं बना। दुनिया के सबसे खूबसूरत देश में से एक नेपाल की बात ही निराली और अगर आपको नेपाल हिंदुस्तान से जाना है तो वीजा लगवाने की भी जरूरत नहीं है। अब हम आपको नेपाल देश की वह तमाम जगे घुमा दे जो की है वर्ल्ड पापुलर डेस्टिनेशन पशुपतिनाथ मंदिर दोस्तों नेपाल दर्शनी स्थल में पहला प्रसिद्ध मंदिर पशुपतिनाथ मंदिर है। पशुपतिनाथ मंदिर नेपाल की राजधानी काठमांडू में स्थित है। और यह बात तो आप जानते ह कि पशुपतिनात भगवान शिव को ही कहा जाता है यह सिर्फ धार्मिक स्थल के रूप में ही नहीं बलकि सांस्कृतिक स्थल के रूप में भी प्रसिद्ध है यह मंदिर भगवान शिव को अर्पित है इस मंदिर में केवल हिंदू धर्म के लोग ही जा सकते हैं और अन्य धर के लोगों को इस मंदिर के दर्शन बाहर से ही करने पड़ते हैं। यह मंदिर बागमती नदी के किनारे बना हुआ है। इस मंदिर के आसपास काफी सुन्दर्मा हॉल देखने को मिलता है। और शिवरात्री के दिन इस मंदिर में पर्व का आयोजन किया जाता है। पर्व के दौरान काफी संख्या में भक्त इस मंदिर में आते हैं। यह मंदिर काठमांडू से मात्र तीन किलो मीटर की दूरी पर स्थित है। इस मंदिर में जाने का सबसे बेस्ट समय सुभह के दौरान सूर्योदय का है। जी हां दोस्तों, वैसे भी हमारे देश में कई ऐसे लोग ह जो कि साल में एक से दो बार भी इस मंदिर में जाकर भगवान शिव के दर्शन कर लेते हैं। कहा जाता है कि यहां आने के बाद आपके मन को बहुत शांती मिलती है और आपकी सोच बदल जाती है, आप इस दुनिया की सच्चाई को समझने लगते हैं। अगर आप नेपाल जाएं तो इस मंदिर को जरूर विजिट करें। अब दूसरी जगह है मुक्तिनात मंदिर दोस्तों। मुक्तिनात मंदिर नेपाल दर्शनी स्थल का एक और देखने लायक स्थल है। मुक्तिनात घाटी में यह मंदिर भगवान विश्नु को अर्पित है और इस मंदिर में शालिग्राम शिला या शालिग्राम पत्थर की पूजा की जाती है, हिंदु धर्म के अनुसार शालिग्राम शिला में भगवान विश्णु का निवास माना गया है, और इसी लिए इस पत्थर को काफी पवित्र माना जाता है, इस मंदिर को पंगुडा वास्तुकला से बनाय गया है वहीं यह मंदिर हिमालय में 3700 मीटर से भी ज्यादा उंचाई पर मौजूद है जिसकी वजह से इस मंदिर के आसपास काफी प्राकृतिक सुन्दर्ता देखने को मिलती है यहां के तीर्थ यात्रा करना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि इस क्षेत्र की यात्रा में हिमा क्षेत्र की बड़ी परवत श्रिंखलाओं को पार करना होता है अब काठमांडू शहर दोस्तों काठमांडू शहर नेपाल दर्शनीयस थल की शोभा बढ़ाता है नेपाल की राजधानी काठमांडू में शाम के समय सेर करने का एक अलग ही आननद आता है दरासल काठमांड काठमांडू हिमाले के पहाडों से गिरा हुए और ऐसे में शाम के समय यहां का मौसम काफी सुहाना हो जाता है। खाने का शौक है और यहां के खाने का स्वाद लेना चाहते हैं तो आपको एक से बढ़कर एक रेस्टरेंट भी मिल जाएंगे। ससुराल नेपाल का जनकपुर है। जी हां दोस्तों जनकपुर नेपाल का प्रसिद्ध धार्मिक स्थल है और यह नगर प्राचीन काल में मिथिला की राजधानी माना जाता है। यहां पर प्रसिद्ध राजा जनक थे जो सीता माता के पिता थे। दोस्तों आपको बता दें कि आज भी हमारे देश में मिथिला की जै। जैकार है बिहार के कुछ जिले जैसे कि दर्भंगा और मधुबनी मिथिला का हिस्सा है। आप जनक पुर जाकर मा सीता के महल के दर्शन कर सकते हैं। दोस्तों जनक पुर में आज भी वह धनुष वैसे का वैसा ही रखा हुआ है जिसे तोड़ने के बाद भगवान राम की शादी माता सीता से हुई थी। अगर आपको रामायन से प्यार है तो जनक पुर में आप रामायन के हिस्से को जी लेंगे, माता सीता के दर्शन आपको मिल जाएंगे, सागर माथा नेशनल पार्क, दोस्तों सागर माथा नेशनल पार्क भी नेपाल का एक बड़ा पर्यटन स्थल है, जो उद्यान नेपा पक्षी और जानवर देखने को मिल जाएंगे इस पार्क को प्राक्रितिक विश्व धरोहर स्थल का दर्जा भी प्राप्त है वाकई में ये बहुत ही खूबसूरत जगह है और इस जगह पर जाकर आपको बहुत मज़ा आने वाला है वैसे भी दोस्तों जो भी नेपाल के दर्शन करने निकलते हैं वह सागर माथा नेशनल पाक तो आते ही आते हैं आप भी जरूर जाएगा पोखरा, दोस्तों पोखरा नेपाल दर्शनीय स्थल का एक और प्रसिध दर्शन स्थल है पोखरा शहर के पास ही फेवा जील स्थित है और जील के चारों ओर काफी सुंदर और शांत वातावरण है जो भी लोग नेपाल घूमने के लिए जाते हैं वह पोखरा जरूर जाते हैं पोखरा नेपाल का दूसरा सबसे फेमस शहर है और इस जगह पर जील के अलावा कई सारे मंदिर भी हैं साथ ही यहां की शाम बहुत ही खूबसूरत मानी जाती है तब ही कहा जाता है कि अगर आप नेपाल गए हैं तो एक शाम आप पोखरा के लिए भी रख लीजिए जी हां यहां आपको नेपाल की ट्रेडिशनल लाइफ स्टाइल देखने को मिल जाती है यहां के होटल में रहने से लेकर यहां का खाना पीना सब नेपाली स्टाइल का है यहां आप नेपाल को जी लेंगे लुम्बिनी दोस्तों गौतम बुद्ध की जन्म स्थली लुम्बिनी द समराट अशोक ने इसे अपनी नेपाल यात्रा की स्मृति में बनवाया था यहां का प्रमुख आकरशन केंद्र आठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है इसके अलावा माया देवी मंदिर भी तीर्थ यात्रियों के बीच खासा लोकप्रिय है इसमें गौतम बुद्ध की मा माया देवी की मूर्ती है माया देवी इस मूर्ती में गौतम बुद्ध को जन्म देती हुई दिखाई गई है कहा जाता है कि यहां जाकर आप जो भी मननत मांगते हैं वह पूरा जरूर होता है और शायद यही वजह है कि लुम्बिनी में भारी संख्या में लोग आते हैं। अपने देश घूमने की है तो आप नेपाल जा सकते हैं। इस देश में जाने का विचार कर सकते हैं। अगर आप नेपाल देश की ट्रिप प्लान करते हैं तो आपको ज्यादा जेब भी ढीली नहीं करनी पड़ेगी। क्योंकि इस देश की करेंसी काफी सस्ती है और आप आराम से 4-5 दिन इस देश में करीब 25,000 रुपए खर्च करके गुजूर सकते हैं। तो दोस्तों ये थे नेपाल देश से जुड़े कुछ बेहत दिल्चस्प बातें उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारा यह एपिसोड पसंद आया होगा साथी दोस्तों। अगर आपको इस वीडियो पर कोई राय देनी है तो आपने कमेंट करके अपना फीडबैक दे सकते हैं। हमें आपकी कमेंट कर रहता है। इंतजार। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।